Hello friend, welcome back, स्वागत है आप सबका teaching with Vivek YouTube channel पर। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं gk के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आने वाले प्रत्येक एग्जाम के लिए बेहद यूजफुल होंगे। तो आइए शुरू कर लेते हैं आज के वीडियो को। आज का पहला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो यह जाना जाता था यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से, यानी ऑप्शन हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर दूसरा क्या है? प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है कि उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? तो यह पारित किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में, यानी ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर तीसरा क्या है कि उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। कौन करता है? तो राज्यपाल। कौन करता है? तो राज्यपाल। तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? कमेंट बॉक्स में बताइए उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। क्लियर है? आनंदीबेन पटेल। आगे चलें, आगे है अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? एक स्तरीय है, दो स्तरीय है, तीन स्तरीय है या चतुर्स्तरीय है? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा, त्रिस्तरीय है। कैसा है? त्रिस्तरीय है। आगे बढ़ें, आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पाँच पे। प्रश्न नंबर पाँच है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? उत्तर प्रदेश में विधानसभा को कौन भंग कर सकता है? यह भंग कर सकते हैं राज्यपाल। कौन कर सकता है? राज्यपाल कर सकते हैं, यानी ऑप्शन हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। पाँच का कौन सा करेक्ट होगा? ए करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो मैंने अभी बताया उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। आगे चलें, आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छः की ओर। प्रश्न नंबर छः है कि अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? यह है इलाहाबाद, मथुरा, अलीगढ़ या सारनाथ। तो यह स्थित है सारनाथ में। ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। कहाँ? ऑप्शन डी हमारा एकदम करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात है कि विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो ताजमहल कहाँ स्थित है? बेहद आसान प्रश्न है कि ताजमहल हमारा आगरा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो ताजमहल आगरा में स्थित है। लखनऊ को हम लोग नवाबों का शहर कहते हैं। नवाबों के शहर से किसे जाना जाता है? तो लखनऊ को। क्लियर है मेरे दोस्त? चलो आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर आठ की ओर। प्रश्न नंबर आठ है कि बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का उदयन उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ था? तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो ऑप्शन हमारा बी करेक्ट होगा। कौन सा ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा? सारनाथ में। कहाँ पे? सारनाथ में। क्लियर है? चलो आगे बढ़ें अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ है किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया था? तो कौन सा सन था?
कौन सा सन था? तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? उन्नीस सौ सैंतीस में, यानी ऑप्शन हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। नौ का ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, चलो आगे देखेंगे प्रश्न नंबर दस की ओर। प्रश्न नंबर दस क्या कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ सर्वप्रथम किस नगर से हुआ था? तो यह किस नगर से हुआ था? तो यह हुआ था भैया मेरठ से। कब से हुआ था? मेरठ से, यानी ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, चलो आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया था? उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया था? तो ग्यारह का, ग्यारह का डी करेक्ट हो जाएगा। ग्यारह का डी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। आगे बढ़ें, प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह है कि उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाज़ा कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में स्थित बुलंद दरवाज़ा कहाँ पे स्थित है? तो यह स्थित है फतेहपुर सीकरी। ऑप्शन हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह कि उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित जो शिलालेख है वह किस काल का है? प्रश्न नंबर तेरह। तो प्रश्न नंबर तेरह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शुंग काल का है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह क्या कह रहा है कि उत्तर प्रदेश का सूक्ष्म यंत्र बनाने का प्रौद्योगिक औद्योगिक केंद्र कौन सा है? यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा? चौदह। तो चौदह का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कहाँ पे है? तो लखनऊ। कौन सा है? तो लखनऊ करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। प्रश्न नंबर पंद्रह है कि उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है लखनऊ में, गाजियाबाद में, वाराणसी में या कानपुर में? तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। कहाँ पे है? तो कानपुर में। ऑप्शन डी हमारा एकदम करेक्ट होगा। आगे चले, उत्तर प्रदेश में कितने संभागों में विभक्त है? यानी उत्तर प्रदेश कितने संभागों में विभक्त है? तो उत्तर प्रदेश कितने संभागों में विभक्त है? सोलह का आंसर क्या होगा? यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, अट्ठारह। कितने संभागों में? तो अट्ठारह संभागों में विभक्त है। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सत्रह की ओर। प्रश्न नंबर सत्रह है कि पूरे उत्तर प्रदेश को कुल कितने निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? कुल कितने निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो जाएगा। कितना? चार सौ चार। कितने? चार सौ चार। ऑप्शन सत्रह का ऑप्शन डी हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे चलें प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर। प्रश्न नंबर अट्ठारह है कि उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था? तो ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट हो जाएगा? अट्ठारह का। तो अट्ठारह का सी करेक्ट हो जाएगा। किस नगर में? तो कुशीनगर में। किसमें? कुशीनगर में। क्लियर है? चलो आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर उन्नीस की ओर।
उत्तर प्रदेश का वर्तमान राजधानी नगर है, यानी उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है, आपसे यह प्रश्न पूछा गया है। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। आगे है उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? लखीमपुर, वाराणसी, हमीरपुर या बांदा? तो दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? यह स्थित है लखीमपुर खीरी में, यानी ऑप्शन हमारा ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 21 की ओर, और प्रश्न नंबर 21 कह रहा है कि उत्तर प्रदेश का वर्तमान नाम कब पड़ा था? उत्तर प्रदेश का वर्तमान नाम कब पड़ा था? तो यह पड़ा था 12 जनवरी 1950 को। 12 जनवरी 1950, यानी बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 22 है, उत्तर प्रदेश में तांबा किस जिले में पाया जाता है? उत्तर प्रदेश में तांबा जो है वह किस जिले में पाया जाता है? यहाँ पर ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। कहाँ पे? तो ललितपुर में। आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 23 की ओर। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में रॉक रॉक फॉरेस्ट कहाँ पाया जाता है? रॉक फॉरेस्ट कहाँ पाया जाता है? तो यह पाया जाता है बांदा में। कहाँ पाया जाता है? तो बांदा में। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। पच्चीसवां प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से निकाला जाता है? हीरा बांदा, हमीरपुर, जालौन या ललितपुर? तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्या? बांदा। आगे चलें अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 26 है, उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? तो यह पाई जाती है लाल व काली मिश्रित मिट्टी। लाल व काली मिश्रित मिट्टी, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 27 है कि non plastic fire clay Uttar Pradesh में कहाँ पाया जाता है? यह पाया जाता है, यह पाया जाता है कहाँ पे? मिर्जापुर में। कहाँ पाया जाता है? मिर्जापुर में। ऑप्शन ए हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? यूरेनियम की भंडार, तो यूरेनियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर 28 का आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन का 28 का हमारा होगा ए। कहाँ पाए जाते हैं? तो ललितपुर में पाए जाते हैं। कहाँ पे? तो ललितपुर में पाए जाते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है कि भारत में गन्ना उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश किस स्थान पे है? तो उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? उनतीस का क्या हो जाएगा? तो उनतीस का ए करेक्ट हो जाएगा। किस स्थान पे है? तो पहले स्थान पे है, प्रथम स्थान पे है। आगे चलेंगे प्रश्न नंबर तीस की ओर, और प्रश्न नंबर तीस है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई निम्नलिखित में से किस साधन द्वारा की जाती है? तो यह की जाती है भैया नलकूपों के द्वारा। ऑप्शन हमारा डी जो होगा वह एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।